हेलो फ्रेंड्स, हम लोग ये जो वीडियो बना रहे हैं आज, ये इस टॉपिक पे बना रहे हैं कि हमको क्या-क्या बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए ज़रूरत होती है और इसमें बहुत छोटी-छोटी बातें हैं। एंड तक पूरा वीडियो को देखिएगा। अगर आप एक अच्छा और सक्सेसफुल बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए, पहले जब आप बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको पेपर वर्क क्या-क्या चाहिए, आपको रजिस्ट्रेशंस कौन-कौन सी चाहिए, आपको फंड्स मिनिमम मैक्सिमम कितना लेना होता है और आप इसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। घर बैठ के भी कर सकते हैं, आप एक छोटा ऑफिस भी ले सकते हैं। तो मैं सारी बातों पे ध्यान से सुनिएगा, एक एक करके बात करूंगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पॉइंट नंबर वन की पेपर वर्क। देखिए, पेपर वर्क क्या-क्या हमको चाहिए होता है। सबसे पहले तो हमको आप समझिए कि हमको डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं आपके, जैसे आपका पैन कार्ड हो गया रजिस्ट्रेशन के लिए, इसमें आपका एक जीएसटी का रजिस्ट्रेशन होता है। जीएसटी होता है आपका जो कंपनी आप बनाएंगे, फॉर्म करेंगे, आप प्रोप्राइटरशिप में बनवा सकते हैं। अगर आपका कोई पार्टनर है तो आप पार्टनरशिप में बना सकते हैं, या आपके पास, आपके पास दो से ज़्यादा लोग हैं तो आप एक प्राइवेट लिमिटेड, या आपके पास और भी फंड्स अच्छे हैं, क्योंकि इसमें देखिए अलग-अलग आपका वो भी होता है, क्योंकि आप, आप स्टार्ट कर रहे होते हैं तो एलएलपी कंपनी भी बना सकते हैं, ठीक है, या लिमिटेड भी बना सकते हैं। तो इसमें आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें कितना पैसा इन्वेस्ट करके काम कर रहे हैं। अगर बहुत कम पैसा इन्वेस्ट करके काम कर रहे हैं तो आप सिर्फ, मैं आपसे कहूँगा प्रोप्राइटरशिप में जाइए। प्रोप्राइटरशिप में आप नॉर्मली आपको कुछ नहीं करना है। प्रोप्राइटरशिप में आपको सिर्फ आपका पैन, आधार कार्ड और बेसिक आपका, अगर आपके पास खुद की जगह है तो उसका आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए, या आपके पास अगर खुद की जगह नहीं है तो एक आपके पास रेंट एग्रीमेंट होना चाहिए और एक दो पेपर वर्क और लगते हैं। तो आप एक इसमें जीएसटी ऑफिस जाकर अपने शहर में अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, या कोई जीएसटी के वकील के साथ जाके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसके बाद आपका इसमें एक एमएसएमई होता है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, अगर ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं, सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ट्रेडिंग के लिए तो सिर्फ आपको जीएसटी नंबर चाहिए होता है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहे हैं साथ में तो आपको एक एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन लेना होता है। वो होता है जिला उद्योग केंद्र से, वो होता है आपका मैन्युफैक्चरिंग के लिए। ये आप ऑनलाइन भी खुद से भी अप्लाई कर सकते हैं, या आप किसी भी जिला उद्योग केंद्र या डीआईसी के ऑफिस से जाके अपने शहर में पता कर सकते हैं। गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, आपको एड्रेस निकल आएगा जिला उद्योग केंद्र का, जाके वहाँ से भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तीसरा जो इसमें रजिस्ट्रेशन होता है, अगर आप कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं, जैसे कोई ब्रांड बनाना चाहते हैं, या अगर आपको कोई, जैसे आपने कोई भी ऐसे हैंड वॉश बनाया, फिनाइल बनाया, वॉशिंग पाउडर बनाया, या कोई भी प्रोडक्ट, चाय की पत्ती है, आटा है, चावल है, दाल है, अगर पैकिंग में करके बेच रहे हैं तो कोई एक ब्रांड का नाम सोचा होगा आपने, तो जो ये ब्रांड नेम होता है उसको कहते हैं ट्रेडमार्क। देखिए, ट्रेडमार्क इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आपका नाम, अगर आपने कोई भी ब्रांड का पन्नी छपाया, उसमें आपने कोई भी नाम रखा, तो कल को उसकी कॉपी हो सकती है, लोग उसका कॉपी डुप्लीकेट बना के बाज़ार में बेच सकते हैं, तो अपने उसमें आपकी क्वालिटी ख़राब करके बेच सकते हैं। तो इसकी मार्केट आपकी ख़राब ना हो तो इसलिए सरकार ने इसमें कॉपीराइट या ट्रेडमार्क का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप ये दोनों ले सकते हैं, कॉपी कॉपीराइट और ट्रेडमार्क, ये दोनों अलग-अलग संस्था से होता है, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। कॉपीराइट का मतलब होता है कि अगर आपका कोई भी ब्रांड है, लोगो है या कोई भी चीज़ है, तो उसको आप अपने हिसाब से कॉपीराइट करा सकते हैं। फिर उसको कोई भी अगर अगर बिल्कुल सिमिलर चीज़ यूज़ करेगा तो आपके पास राइट होगा कि आप उसके अगेंस्ट केस करके उसको स्टॉप करा दें। और अगर आप ट्रेडमार्क कराएंगे तो ट्रेडमार्क आपका ब्रांड का नेम होता है। जैसे बहुत सारे ब्रांड है बाज़ार में, जैसे बड़े बड़े भी ब्रांड्स हैं, जैसे बहुत कंपनियां होती हैं, जैसे पीएनजी कंपनी है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है और बहुत सारी कंपनी, इनके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। तो ये सारे ट्रेडमार्क कराते हैं। जैसे इनका प्रोडक्ट है व्हील, ये इनका ट्रेडमार्क वर्ड है। पीएनजी का है टाइट, इनका ट्रेडमार्क वर्ड है। सर्फ एक्सेल, तो ये ट्रेडमार्क वर्ड है। तो ये जैसे आप अपने ब्रांड को भी ट्रेडमार्क करा सकते हैं। ये सिंपल प्रोसेस है इसका, ये ऑनलाइन हो जाता है। अगर आप हमसे संपर्क करेंगे तो हम आपको बता देंगे ये कैसे करना है। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहता है, या आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं, मैं आपको अपना नंबर शेयर कर दूंगा। तो उससे आपको ये कॉपीराइट का आप आराम से इसको करा सकते हैं और ट्रेडमार्क भी आप करा सकते हैं। देखिए, जब ये तीनों रजिस्ट्रेशन आपके हो जाएंगे तो आप एक आराम से एक बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। फिर आपको एक बैंक अकाउंट, करंट अकाउंट खुलाना होता है, क्योंकि जीएसटी के साथ उसको लिंक किया जाता है, जिसमें आप खाता वो खुलवाएंगे जिसमें आप पेमेंट मंगवा सकते हैं। ये एक आपको जो मैं सिस्टम बता रहा हूँ, बहुत आपको सिस्टमेटिक बता रहा हूँ, एक एक स्टेप करके। और इस सारे पूरे प्रोसेस में पंद्रह दिन से एक महीना लग सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप कितने फास्ट इस पर रिस्पॉन्ड करते हैं, आप कितनी तेज़ी से सब चीज़ों को अप्लाई करते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं कि नहीं रेडी हैं। तो जब आपका ये सब कुछ हो जाएगा तो उसके बाद फिर आप अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए और ख़रीदने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे सरकार के तौर से। और आप एक सीए से भी संपर्क कर सकते हैं कि जो आपका पार्ट टाइम, हम ये नहीं कहेंगे कोई फुल टाइम सीए रखिए, या हम ये भी नहीं कहेंगे कि आप एक फुल टाइम आदमी रखिए। आप पार्ट टाइम बात कर सकते हैं शुरुआत में किसी सीए से कि वो आपका पेपर वर्क आपको सिखा दे, बिल बनाना सिखा दे। ये सब बहुत सिंपल चीज़ें हैं, जब आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा। इसमें सॉफ्टवेयर भी होता है या बिल बुक भी छपवा सकते हैं, तो आप दोनों ही वे में जा सकते हैं। सॉफ्टवेयर में जैसे अगर टैली है या बिजनेस सॉल्यूशंस बहुत सारे बाजार में हैं जो आपके बिल बनाने में आपकी मदद करेंगे। जब आप सर्च करेंगे तो आपको सामने सामने दिख जाएंगे। और इसके बाद अगर आप बिल बुक छपा के भी बिल्स बनाएंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। तो ये एक सिंपल प्रोसेस है जिससे आप बिल्स बना सकते हैं, आगे काट सकते हैं, क्योंकि इसमें जीएसटी इन्वॉल्व होती है। इसकी फाइलिंग आइलिंग के लिए एक बार आप किसी सीए से मिल सकते हैं लोकल लेवल पे, या जीएसटी ऑफिस जाके पूरी बात को समझ सकते हैं। तो ये पूरा एक प्रोसेस है जिससे आप एक बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। ये सब बहुत ज़रूरी है क्योंकि देखिए, जब आप काम कर रहे होते हैं, जब आप पैसे का लेन देन कर रहे होते हैं, तो सरकार भी इसमें टैक्स में अगर आप बिल्स नहीं काटेंगे तो आपको ट्रांसपोर्ट करने में दिक्कत होगी चीज़ें, क्योंकि बिल्स के बिना ट्रांसपोर्ट नहीं होता और ट्रांसपोर्ट के बिना माल नहीं पहुंचेगा आपके क्लाइंट के पास, आपके कस्टमर के पास। और ट्रांसपोर्ट में बिल्स बहुत ज़रूरी हैं आजकल, बिना बिल के तो कोई भी चीज़ ट्रांसपोर्ट इधर से उधर नहीं हो रही। तो मैं आपसे कहूँगा काम करिए तो एक सिस्टमेटिक वे में, लीगल वे में करिए, जिसमें आपके पास बिल काटने की व्यवस्था हो, जिसमें आपके पास माल भेजने की व्यवस्था हो।
अब हम लोग बात करते हैं कि ये सब तो हो गया पूरा आपका सिस्टम की कैसे रन करेगा। अब हम लोग बात करते हैं कि प्रोडक्ट क्या चूज़ करने चाहिए आपको। देखिए, मैं तो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स को बहुत बेहतर मानता हूँ। कंज्यूमर प्रोडक्ट्स वो प्रोडक्ट्स होते हैं कि जो आप और हम आखिरी में यूज़ करते हैं। जैसे कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, मोबाइल हो गया, टीवी हो गया, फ्रिज हो गया, खाने पीने के प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, आटा हो गया, दाल हो गया, गुटखा हो गया, या कोई भी चीज़ जो आप कंज्यूम करते हैं, घी हो गया, तेल हो गया, ये सारी चीज़ें आती हैं कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में। उसके बाद फिर क्लीनिंग प्रोडक्ट्स आते हैं, जैसे हो गया डिटर्जेंट हो गया, हैंड वॉश हो गया, फिनाइल हो गया। तो ये सारे जो प्रोडक्ट्स हैं आप इनको चूज़ कर सकते हैं। क्यों ऐसा है? क्योंकि इनकी डिमांड, पॉपुलेशन जितनी अपनी देश की बढ़ेगी, इनकी डिमांड भी बढ़ेगी। इसमें कंपटीशन, बहुत सारे लोग कहते हैं कि भैया कंपटीशन की बात करते हैं, तो मैं कहता हूं कि भाई साहब देखिए, कंपटीशन किस चीज़ में नहीं है। हम 130 करोड़ के देश में रह रहे हैं और कंपटीशन तो हर जगह है, हर फील्ड में आप कुछ भी चालू करें वहाँ पे हमारे जैसे लोग मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप वो प्रोडक्ट शुरू करेंगे कि जो डेली बिकने वाले हैं, और क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो डिमांड भी बढ़ रही है, जितनी पॉपुलेशन बढ़ेगी उतने ज़्यादा लोग बढ़ेंगे, और जितनी ज़्यादा डिमांड भी इन सारे प्रोडक्ट से बढ़ेगी उतने ज़्यादा प्लेयर्स भी आएंगे। तो आप फिर भी एक ऐसा प्रोडक्ट चूज़ करिए जो डेली रनिंग का है, जिसकी डेली नीड बनी रहती है, क्योंकि आप बिजनेस में बने रहेंगे। तो ये सब जो मैंने आपको प्रोडक्ट्स बनाए हैं, इसमें मैंने भी चूज़ किया है सेगमेंट, जिसमें मैंने क्लीनिंग रेंज का सेगमेंट चूज़ किया है। इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये जो सेगमेंट है ये अच्छा सेगमेंट है। इसमें आप कोई भी चीज़ जब बना के बेचते हैं तो इसमें डिमांड अच्छी है, सबके घर की नीड है, हैंड वॉश सबके घर की नीड है, टॉयलेट क्लीनर सबके घर की नीड है, फिनाइल सबके घर की नीड है, वॉशिंग पाउडर सबके घर की नीड है, कपड़े तो धुलने ही हैं। तो ये सारी चीज़ों पे हमने भी चूज़ किया है अपने सेगमेंट को। इस पे हमारा ब्रांड है, हमारे तीन ब्रांड है, ए एम बस के नाम से है, नींबू लहर के नाम से है, ए एम केयर के नाम से है। तो ये भी प्रोडक्ट्स हम लोग बेच रहे हैं, सभी लोगों को दे रहे हैं। तो देखिए, ये सारी बातें मैं इसलिए आपसे कर रहा हूँ क्योंकि मैं भी एक ब्रांड ओनर हूँ और कोई भी बंदा अपनी ब्रांड या अगर उसको ब्रांड चलाना आता है या वो ब्रांड ऑलरेडी चला रहा होता है, दूसरों को कोई भी बात इस तरीके से शेयर नहीं करता है, क्योंकि देखिए जनरली India में लोग सीक्रेट रखना पसंद करते हैं। पर मैं कोशिश यही करता हूँ कि मेरे भाइयों को फ़ायदा पहुँचे, जो भी वीडियो को देख रहे हैं मेरे माध्यम से उनके तक मेरी बात पहुँचे, वो अपने घर से बैठ के अपने अपने क्षेत्र से व्यापार करने को आ, उनको प्रोत्साहन मिले, उनको वैल्यू मिले, उनको मेरी बातों से उनको ये लगे कि हाँ हम भी व्यापार कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हिम्मत ही नहीं जुटा पाते हैं व्यापार करने के लिए, बैठ के सोचते रहते हैं, अपना जीवन बहुत साधारण तरीके से गुजार देते हैं। क्योंकि देखिए रिस्क ना लेना ही सबसे बड़ा रिस्क है, ये मैं मानता हूँ। लाइफ में अगर आपने रिस्क ही नहीं लिया तो इसका मतलब है कि आपने अपनी लाइफ को वैसे ही अपने डेवलपमेंट को, अपनी ग्रोथ को रोक दिया। तो रिस्क ज़रूर लीजिए, आगे बढ़िए, वीडियोस मेरे ऐसे ही देखते रहिए। अगर आपको इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए, आपको ये जानना है कि कौन से प्रोडक्ट से शुरू कर सकते हैं, किसमें कितना मुनाफा है, ये सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट सेगमेंट में लेके आऊँगा। आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मेरी बात कैसी लगी। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं और लगते हैं तो मुझे बताइए, और एक भाई होने के नाते मुझे सजेशन दीजिए कि आपके लिए मैं और क्या-क्या वैल्यू ऐड करने की वीडियोस लेके आऊँ। मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि मैं अब थोड़े अपने जो मेरा सिस्टम था, अपनी बात को मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाऊँ, इसलिए मैंने थोड़ा चीज़ों को पैटर्न को चेंज किया है। मैंने थोड़ा सा मोटिवेशनल एंगल भी अब लेने की कोशिश की है कि मैं थोड़े मोटिवेशनल वीडियोस भी बनाऊंगा और अपने भाइयों और बहनों को बिल्कुल हिम्मत दूंगा कि वो भी आगे आएँ और व्यापार करें, हमसे जुड़ें। हमारे कई मॉडल्स चल रहे हैं, हमारे सेमिनार्स भी आजकल हो रहे हैं जिसमें हम लोग ट्रेनिंग दे रहे हैं, लोगों का स्किल डेवलपमेंट कर रहे हैं। सेमिनार के बारे में जानना है तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको पूरी बात बता दूंगा, या मेरा दिया हुआ जो नंबर है डिस्क्रिप्शन में उसमें बताइएगा। पूरे वीडियो को एंड तक अगर यहाँ तक देखा है तो उसके लिए मैं आपसे दिल से शुक्रिया बोलूँगा और ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you for watching this complete video. Have a good day.